नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
जन्म लेते ही मौत से लड़ाई, सौ दिन में जीते। Indore में engineer की जुड़वा बच्चों की कहानी, छोटे इतने की हथेली में रख लो। Indore में अक्टूबर 2023 में जन्मे जुड़वा भाई बहन चर्चा में है। जन्म से ही शुरू हुई मौत से संघर्ष की कहानी रेयर और हैरान करने वाली है। सिर्फ साढ़े छह महीने में मां के गर्भ से बाहर आए, इतने छोटे और कमजोर की हथेली में ही उठा ले। दोनों का कुल वजन 1730 ग्राम, अंग भी विकसित नहीं। देखकर डॉक्टर भी घबरा गए कि आगे क्या होगा, लेकिन रोने की आवाज सुनकर लगा इन्हें बचाया जा सकता है। यहीं से शुरू हुआ नया संघर्ष। 50 दिन तक दोनों भाई बहन को वेंटिलेटर पर रखकर सांस देनी पड़ी। मां का दूध कम पड़ जाए तो अस्पताल में भर्ती दूसरी माओ से आग्रह कर दोनों को दूध पिलवाया। इसके बाद एनआईसीयू में लाए। अंततः 100 दिन बाद दोनों को डिस्चार्ज कर दिया गया। अब दोनों घर पर है। किलकारी से पूरा घर चहक रहा है। जन्म के समय लड़के का वजन 950 था, जुड़वा बहन का 780 ग्राम। अब ये बढ़कर ढाई किलो और डेढ़ किलो हो गया है। उन्होंने संघर्ष की पूरी कहानी बताई। कहा, तीसरी बार गर्भवती हुई विनीता को साढ़े छह महीने में ही प्रसव पीड़ा हुई थी। 30 अक्टूबर 2023 को प्राइवेट अस्पताल में डिलीवरी कराना पड़ी। जुड़वा बच्चे हुए, इलाज में 25 लाख खर्च हुए। इनकी जिंदगी बचाने के लिए 22 लाख का लोन भी लेना पड़ा। अबॉर्शन कैटेगरी के इन बच्चों के लिए चुनौतियां। इलाज करने वाले डॉक्टर मुकेश बिरला ने बताया कि इतने कम वजन के ये बच्चे अबॉर्शन कैटेगरी के थे। जब इन बच्चों ने हरकत की और रोए तब हमें भी उम्मीद बंधी। पहली चुनौती थी कि इनके फेफड़े पूरी तरह नहीं बने थे, सांस लेने में परेशानी थी, आंखें, दिमाग, आंतें सहित अन्य अंग काफी कमजोर थे। ब्लड प्रेशर और सेचुरेशन भी काफी कम हो गया था। कभी सांस लेते तो काफी समय तक छोड़ देते थे। सौ दिनों में से पचानवे दिन बच्चों को ऑक्सीजन देनी पड़ी। इतने छोटे बच्चों को सौ दिन तक एनआईसीयू में ही गर्भ जैसा माहौल देना। मां को समस्या हुई तो दूसरी माताओं का दूध पिलाया। डॉक्टर मुकेश बिरला लाल टी शर्ट में के मुताबिक उस दौरान कुछ गायनिक समस्या के चलते इन बच्चों को मां का दूध उतना नहीं मिल पाया। दोनों बच्चों को दूध की पूर्ति नहीं हो पा रही थी। उनकी आंतें इतनी कमजोर थी कि वह कुछ और पचा ही नहीं पाते थे और तबीयत बिगड़ सकती थी।
अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द खबरदार न्यूज।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.
Shifting की टेंशन अब no tension. Shift Go Packers and Movers है ना, जो आपके घर के पूरे सामान के साथ आपकी बाइक व कार को सुरक्षित एवं जिम्मेदारी के साथ आपके घर तक पहुंचाता है। तो अब देर किस बात की, आज ही संपर्क करें double eight two one triple zero seven one seven.